वेलकम टू जो फाइंडर दोस्तों और देखिए आज का वीडियो हमारा दिल्ली पुलीस हैड कॉंस्टेबल के लिए रहेगा आपको बता इसकी हाली में 554 पोश्टे निकली थी इसके फोर्म उमीद है आपने जरूर भरे होंगे और देखिए इसके अंदर आपके बस 20 जो कि आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे और बिल्कुल अच्छे टाप की कोश्टन है जो कि आपके दिल्ली पुलीस के एक्जाम में अक्सर आते रहते हैं तो उमिद करूंगा वीडियो आपको हेलफ लगेगा चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं तो टोटल वोट यहां पर आपको कितने पड़े हैं तो देखिएगा अगर आपके पास कोई भी इस टाइब कोश्टन है तो आप कैसे करेंगे यहां पर मैं लिख देता हूं विनर यानिकी डबल्यू और यहां पर मैं लिखता हूं हारने वाला यानिकी लूजर अब जो मान ल गए तो 100 में से बाकी कितना बचा यहां पर 59 तो दूसरे बंदे को कितने मिलेंगे यहां पर 59 परसेंट जो है वो सैगिंड परसन को मिलेंगे अब नहा पर लिखा है कि 5580 मतों से वो हार गया ठीक है यानिकि जो इनके बीच का अंतर है इन दोनों के वोटों का अंतर है वो क ठीक है 18 का अंतर इनके परतिशत में आ गया 59-41 और इनके जो परतिशत में 18 का अंतर है और एक्चल में वोटिंग में अंतर कितने का है 5580 का अंतर है इतनी बात क्लिर हो गई यहां पर किसी को कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी आप इसको आप कैंसल करेंगे तो 18-18 और देख और कूल वोट हमने कितने माने थे 100 ठीक है तो 100 प्रतिशत हमने कूल वोट माने थे अब आप यहां पर देखिए कि अगर एक प्रतिशत की वेल्यू 310 है तो 100 की वेल्यू कितनी हो जाएगी 100 को आप 310 में गुणा कर दीजिये तो 310 में हम 100 गुणा करेंगे तो हमारा यहाँ पर बनेगा 31,000 और option A अगर आप देख रहे हैं तो आपका A जो है वो बिल्कुल correct answer है आप इस question को ऐसे easily solve कर सकते हैं option A हमारा बिल्कुल सही होगा उमिद करूँगा question आपको अच्छे जे समझ में आ गया होगा बढ़ते हैं अपने next question की तरफ और हमारा next question देखिएगा कि खिलोनों के मुल्लों में प्रती खिलोना 20 प्रतिशत वृधिक की जाने पर इनकी बिक्रीम की संख्या 15 प्रतिशत कम हो गई खिलोनों के वुक्रे मुल्ले में कितना परिवर्तन हुआ तो देखिए question बिल्कुल वही है successive rate वाला कुछ जो student है इसको x plus y into x y upon 100 इस तरीके से करते हैं बट हम इसको इस तरीके से नहीं करेंगे हम बिल्कुल authentic और बिल्कुल genuine तरीके से करेंगे ताकि आपके गलती के chance बहुत ही कम हो ठीक है अब यहाँ पर देखिएगा कि मान लिजे खिलोनों का जो actual मुले था वो था हमारा 100 परतिशत ठीक है अब 20 परतिशत की विर्दी हुई है तो 100 में 20 परतिशत जोड़ेंगे 100 का 20 परतिशत कितना होता है 20 होता है 100 में हमने 20 जोड़ा तो वो कितना हो गया यहाँ पे 120 हो गया अब देखिए next line क्या बोल रहा है कि पर इनकी बिकरी में 15 प्रतिशत की कमी हो गई तो कुछ लोग क्या करते हैं इस 100 का 15 प्रतिशत यहाँ पे लिखते हैं 85 तो जो की हमारा बिल्कुल गलत है 120 की विर्दी होने के बाद कुल मुल्य कितना हो गया अब 120 हो गया 120 प्रतिशत हो गया तो इस 120 का 15 प्रतिशत आप निकालेंगे 120 का 15 प्रतिशत कितना होता है 18 होता है चीजें यहाँ पे क्लिर हो गई तो यहाँ पर क्या हुआ है कम हुई है तो इसमें हमने अठारा मैनस कर दिया तो यहाँ पर कितना बचेगा आप 102, 2 बचेगा चीज क्लिर होगे यहाँ पर बिलकुल आपकी अप यहाँ पर देखिये कि पहले हमारा कितना था 100 प्रतिशत और अप जा के कितना हो गया है यह 102 प्रतिशत तो पूछा है कितने की वृद्धी हुई है, कितने का परिवर्तन हुआ है तो यहाँ पर हम बोलेंगे 2 प्रतिशत की वृद्धी हुई है क्योंकि 100 से 102 हमारा finally हो चुका है तो option A देखिएगा यहाँ पर हमारा जो है इसका भी बिलकुल correct answer होगा बढ़ते हैं अपने next question की दरफ, next question देखिएगा हमारा next question है, संत्रे के मुल्य में 20 प्रतिशत कमी होने पर एक व्यक्ति 25 रुपे में 5 संत्रे अधिक खरीदता है ठीक है, यह थोड़ा सा मिस्पिरिंट है, 5 संत्रे क्या करता है, वो अधिक खरीदता है तो संत्रों का वर्तमान मुल्य क्या है, अब देखिए अगर वर्तमान मुल्य निकालना हो तो आपको एक चीज फोलो करनी है, और अगर आपसे पूछे इसका प्रारंभिक मुल्य, पहले मुल्य कितना था तो भी आपको एक चीज फॉलो करनी ही है यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको कैसे करना है अगर 20 परतिशत की कमी हुई है तो आप इसको क्या लिखेंगे 20 बटे 100 लिखेंगे बट ध्यान रहे अगर यहाँ बोलता 20 परतिशत की वृद्धी हुई है 25 रुपे में 5 संत्रे अधिक खरीद रहा है ठीक है यह आप इतना समझ में आ गया अब इसको सोलव अगर आप करेंगे तो यहाँ पर हमारा आएगा क्या वो आएगा हमारा वर्तमान मुल्य तो यह हमारा क्या है वर्तमान मुल्य है तो दिखेगा बीस एकम बीस बीस पंजे सो पाच्चू पंजे कितना होता है पच्चिस और पच्चिस से हमारा यह पच्चिस कटेगा तो हमारा कितना बचेगा एक तो वर्तमान मुल्य हमारा कितना है एक रुपे परती संत्रा है option a हमारा यहां से बिलकुल सही होगा तो यह तो होगे हमारा वर्तमान मूले निकालने कर तरीका अगर आपसे पूछ ले था कि इसका पहले मूले कितना दा तब आप कैसे निकालते उसको भी जरा यहां पे आप समझ लीजिए 2 मिनिट लगेंगे ठीक है कि देखिए वर्तमान मूले कितना है एक है और यह एक कब है जब 20 प्रतिशत की कमी हो रही है यानि कि 20 प्रतिशत की कमी को हम 80 प्रतिशत लिख सकते हैं हाना 100 में से 20 हम घटाएंगे तो 80 बचेगा हम से पूछा है प्रारंभिक मूले यानि की पहले तो मूले उसका 100 प्रतिशत ही होगा पूरा और यहां पे हमने लिख दिया एक्स अब इसको क्या कीजिए आप क्रोस मल्टिप्लाइ कीजिएगा और आपका यहां से अंसर आएगा क्रोस मल्टिप्लाइ करने के बाद यह हमारा कितना बनेगा 100 बटे में 80 गुणा एक्स ठीक है यहां पे आप समझेए यह है प्रारंभिक मूले निकालनेगा तो इसको हम करेंगे तो 1.25 तो 1.25 जो है वो हमारा क्या आएगा वो आएगा हमारा पहले का मूले तो यह 1.25 रुपे हमारा पहले का मूले था 20 परतिशत कमी होने के बाद अम मूले कितना हो गया है एक रुपे हो गया है तो यह दोनों आपको समझ में आ गए होंगे बढ़ते हैं अपने next question की तरफ next देखिएगा कि 4 बुनकर 4 दिन में 4 चटाई बुन सकते हैं इसी गती से 8 बुनकरों द्वारा 8 दिन में कितनी चटाईयां बुनी जाएंगी तो आप हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिए कि जो हमारा work होता है वो क्या होता है efficiency into time होता है यानि कि जो हमारे कारे होता है वो शमता और समय के गुणन फल के बराबर होता है अब इस बराबर का मतलब समझ रहोंगे कि डबलू यहां से हटके हमारा इनके बटे में भी जा सकता है यह चीज़ आपको समझ में आ गई अब यहां पर हमारा question देखिए कि चार बुनकर ठीक है अब देखिए चार से हमारे चार कैंसल हो गया और चार से यह कैंसल होगा चार दुनी आठ आठ दुनी कितना होता है 16 होता है तो हम क्या बोलेंगे एक्स की बल्यू कितनी आ गई यहां से 16 आ गई तो option D हमारा यहां से बिलकुल सही आंसर होगा 16 ठीक है यह वाला question भी आपकर clear हो गया होगा बढ़ते हैं अगले question की तरफ तो next question देखिएगा हमारा वो है 750 रुपे को A, B, C में इस प्रकार बांटा गया है कि A ratio B जो है वो 5.2 है और B, C जो है वो कितना है 7 अनपा 13 है तो A का भाग कितना है तो अब दिखिए इसमें आपको ratio को solve करना आता होगा नहीं आतो तो हम यहाँ पर सीख लेंगे यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ A, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ B, यह कितना है 5 ratio 2 है, यहाँ पर मैं लिख दिया C, ठीक है आप समझेगा, B और C की हम बात करेंगे तो B हमारा कितना है, 7 ratio 13 है तो B की निचे हमने B लिख दिया और C हमने यहाँ पर लिख दिया, 13, ठीक है, अब इसको आप solve कैसे भी कर सकते हैं, कैसे करेंगे, दो तरीके, यहाँ पर दो है, तो यहाँ पर आप 2 लिख दीजिए, यहाँ पर 7 होता है, यहाँ आप 7 लिख दीजिए, और इनका अपस में आप गुणा कर दीजिए, तो भी ह हमारा कितना बनेगा, टोटल बनेगा, यह 75, ठीक है, अब रेशो में टोटल जो है, हमारा पस कितना बना है, वो बना है हमारा 75, और एक्चुल में कितने रूपे हैं, वो हैं 750, तो 75 को मैं किसके इक्वल रखूँगा, 750 के इक्वल रख दूँगा, ठीक है, यह रेशो में क्या है एक भाग कितना है अब आप देख रहे हैं एक का कॉंपोनेंट कितना है वो है हमारा 35 एक की वेल्यू कितनी है यहां पर दस है तो 35 की वेल्यू हमको निकालनी है तो वो कितनी हो जाएगी 35 गुणा 10 कर देंगे तो वो हमारी हो जाएगी 350 और option D हमारा जो है यहां से बिल्कुल correct answer होगा तो गैस यह भी आपका question अच्छे समझ में आ गया होगा उमीद करूँगा कोई भी question नहीं समझ में आ तो comment book जिन्दा बाद है कोई question पर doubt है तो comment जरूर करिएगा मिलते हैं next video में किस अच्छे topic के साथ तब तक के लिए bye bye and thank you